Facebook account sabhi log chalate hain, चाहे वह छोटे लोग हों या बड़े लोग, लेकिन वही अकाउंट hack हो जाए तो क्या करें। बड़े लोगों को बहुत प्रॉब्लम होती है अगर उनका अकाउंट hack हो जाता है। वहीं छोटे लोग कहते हैं कि क्या कर ही सकते हैं hack करके अकाउंट को। तो मैं आपको बता दूं कि इस केस में आप Facebook account को हल्के में मत लीजिए, इससे आप फंस भी सकते हैं। तो इस सब चीज़ को इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखें। जैसा कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आते हैं और एक अकाउंट hack हुआ है, जैसा कि हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है ठाकुर उमेश कुमार सिंह, इस अकाउंट जो है hack हो चुका है। यहाँ पर जो है ये पोस्ट है, ये ये वाला फेसबुक अकाउंट है, हमारे एक फ्रेंड का है। तो यहाँ पर देख लीजिए, यह अकाउंट में सिर्फ एक ही बंदा यहाँ पर ऐड फ्रेंड हुआ है, जो कि म्यूचुअल फ्रेंड है, दीपू सिंह। और यहाँ पर जो फेसबुक अकाउंट में पोस्ट पड़ी हुई वो बाहर की पोस्ट पड़ी हुई है। तो यह अकाउंट hack हुआ है और इसका मैं पासवर्ड भी तोड़ने की कोशिश किया था, लेकिन यहाँ पर जो है अकाउंट में ईमेल जो है, इस जो इमेज लगी हुई है, इसका इमेज वाली लड़की का यहाँ पर ईमेल रजिस्टर है। तो इस केस में आप इस फेसबुक अकाउंट को कैसे डिलीट करवाएंगे, इसी का कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको यहां पर cyber crime पोर्टल पर आ जाना है। Cyber crime cyber crime portal पर आपको आ जाना है। आने के बाद सबसे पहले आपको एक cybercrime में आपको रिपोर्ट करनी है। जैसा कि हमने यहाँ पर रिपोर्ट करके भी बताया हुआ है किस प्रकार यहाँ पर रिपोर्ट होगी। यहाँ पर हमारे चैनल पर cybercrime की रिपोर्ट करना सीखें, इस वीडियो में हमने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है और यह वीडियो हमारा ट्रेंडिंग में चल भी रहा है। तो यहाँ पर आप जा सकते हैं और स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस प्रकार से जब आपका फेसबुक अकाउंट hack हो जाता है तो इस केस में कैसे आप रिपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट कर देनी है। वह रिपोर्ट आपके थाने में डायरेक्ट वहाँ पर फॉरवर्ड कर दी जाएगी और थाने की तरफ से आपको कॉल आएगा। अगर थाने वाले कुछ नहीं करते हैं तो यहाँ पर आपको थाने वाले ही बताएंगे कि आप सबसे पहले एक एफआईआर लिखिए। एफआईआर किस प्रकार लिखनी है इसका भी मैं यहाँ पर जो है लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिखनी है। जैसा कि हम यहाँ पर एम एस वर्ड में लिखकर भी बताए हुए हैं कि श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय, यहाँ पर फेसबुक अकाउंट hack होने के संबंध में, उसके बाद क्या क्या मामला है आपको यहाँ पर नीचे लिखना है, जैसा कि हमने यहाँ पर लिखकर भी दे दिया है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर लिख सकते हैं। यहाँ पर प्रार्थी नाम, फिर नाम, फिर थाना, मोबाइल नंबर, यहाँ पर सब कुछ आपको यहाँ पर दे देना है। इस प्रकार से आपको एक एसपी को यहाँ पर रिपोर्ट देनी है। एसपी ही आपका अकाउंट बंद करवा सकता है अगर थाने वाले नहीं बंद करवा सकते तो।
उसके बाद आपको यहाँ पर आईडी, यहाँ पर जो आईडी है, जैसे कि हम यहाँ पर फेसबुक आईडी ये वाली है, तो इस फेसबुक आईडी को आपको यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट कर लेना है और इसकी भी आपको यहाँ पर एक फ़ोटोकॉपी वहाँ पर लगा देनी है। आपको यहाँ पर मैंने बताया है कि सबसे पहले आपको एक cybercrime में रिपोर्ट करनी है, उस रिपोर्ट की जो प्रति मिलेगी उस प्रति को और यहाँ पर इस एफआईआर को जो एसपी को आपको देना है, इस एफआईआर को आपको यहाँ पर प्रिंट कर लेना है और उस online report को और यहाँ पर जो फेसबुक प्रोफाइल है, इस फेसबुक प्रोफाइल का एक screenshot, mobile number, email ID सब कुछ आपको यहाँ पर एसपी ऑफिस में ले जाकर यहाँ पर देना पड़ेगा। तो एसपी ऑफिस से ही ये आपकी यहाँ पर बंद हो सकती है। अगर cybercrime के उस पर फॉरवर्ड किया गया, अगर cybercrime वाले कुछ नहीं करते हैं तो आपको यहाँ पर एक रिपोर्ट ऑनलाइन देनी पड़ेगी और यहाँ पर जो online report होगी उसको आपको एसपी ऑफिस में ले जाकर देना पड़ेगा, तो ही आपका यहाँ पर जो है फेसबुक अकाउंट क्लोज हो सकता है। आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर बता दिया कि किस प्रकार से आप यहाँ पर जो है फेसबुक अकाउंट को परमानेंट डिलीट कर सकते हैं अगर किसी ने आपका फेसबुक अकाउंट हैक कर लिया है तो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, क्योंकि मैं के वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।